सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब घर में सुरक्षित होंगे। आप सभी को मेरी तरफ़ से कृष्ण जन्माष्टमी एवं स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि पूर्व कक्षा में हम पाठ चार दीपदान एकांकी का अध्ययन कर रहे थे, जिसमें अब तक हमने जाना कि किस तरह से पन्ना धाय ने कीरत बारी की सहायता से कुंवर उदय सिंह को झूठी पत्तलों में छिपाकर महल से बाहर सुरक्षित स्थान पर पहुँचाया। तो बच्चों, आज की कक्षा में हम इस एकांकी का अंतिम भाग पढ़ेंगे, जिसमें हम जानेंगे कि किस तरह से पन्ना धाय ने चित्तौड़ के साम्राज्य को बचाने के लिए कुंवर उदय सिंह के स्थान पर अपने पुत्र चंदन को सुला दिया और चित्तौड़ के उत्तराधिकारी को बचाने के लिए अपने पुत्र रूपी दीपक का बलिदान दिया। तो चलिए बच्चों, आज हम दीपदान एकांकी के अंतिम भाग का अध्ययन करते हैं।
पाठ परिचय। यह पाठ एक एकांकी है जिसमें चित्तौड़ के राजा स्वर्गीय राणा सांगा के सबसे छोटे पुत्र कुंवर उदय सिंह की प्राण रक्षा के लिए पन्ना धाय के त्याग का वर्णन है। राणा सांगा के भाई का पुत्र बनवीर अपने राज्य के कंटक को हटाने के लिए भावी राजा कुंवर उदय सिंह को मार डालना चाहता है। पन्ना धाय बालक उदय सिंह की शैया पर अपने पुत्र को सुला देती है और बनवीर उसे उदय सिंह समझकर मार डालता है। पन्ना का यह बलिदान भारत के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में अंकित होने योग्य है। तो चलिए बच्चों, अब तक हमने जितने भी पाठ का अध्ययन किया है उससे संबंधित कुछ मौखिक प्रश्न पूछेंगे। प्रश्न एक, पन्ना कुंवर जी की शैया पर किसे सुला देना चाहती थी? जी हाँ, पन्ना कुंवर जी की शैया पर अपने पुत्र चंदन को सुला देना चाहती थी। प्रश्न दो, इस एकांकी में क्रूर शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? जी हाँ, इस एकांकी में क्रूर शब्द बनवीर के लिए प्रयुक्त हुआ है। प्रश्न तीन, आँखों का तारा मुहावरे का अर्थ है? बिल्कुल सही जवाब, आँखों के तारा मुहावरे का अर्थ है बहुत प्यारा। प्रश्न चार, बनवीर कुंवर जी को क्यों मारना चाहता था? जी हाँ, बनवीर कुंवर जी को इसलिए मारना चाहता था क्योंकि वह चित्तौड़ पर अपना अधिकार पाना चाहता था। तो चलिए बच्चों, अब हम अपने पाठ की ओर चलते हैं।
चलिए बच्चों, अब हम अपने शेष भाग का अध्ययन करते हैं। पन्ना, कुंवर सो गए हैं, वे किसी के हाथ से भोजन नहीं करते, मैं ही उन्हें खिला दूँगी। बनवीर, मैं अपने साथ कुंवर उदय सिंह को भी ले जाना चाहता हूँ। पन्ना, यह नहीं होगा, यह नहीं होगा महाराज बनवीर। बनवीर, चुप रह धाय,
कहाँ है उदय सिंह? पन्ना, तू उदय सिंह को छू भी नहीं सकता, नीच नारकी। महाराणा विक्रमादित्य की हत्या के बाद तू उदय सिंह को देख भी नहीं सकता। बनवीर, मैं नहीं देखूँगा, मेरी तलवार देखेगी। विक्रम के रक्त से सनी हुई तलवार अब उदय सिंह के रक्त से धोई जाएगी। पन्ना, ओ क्रूर बनवीर, तुम तो उदय सिंह के संरक्षक थे, रक्षा के बदले क्या तुम उसकी हत्या करोगे? नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता, यह नहीं हो सकता। महाराजा बनवीर, तुम राज्य करो, चित्तौड़ पर, मेवाड़ पर, सारे राजपूताने पर राज्य करो, पर कुंवर उदय सिंह को छोड़ दो। मैं उसे लेकर सन्यासिनी हो जाऊँगी, तीर्थ में वास करूँगी। तुम्हारा मुकुट तुम्हारे माथे पर रहे, पर मेरा कुंवर भी मेरी गोद में रहे। बनवीर, महाराणा बनवीर, मुझे यह भिक्षा दे दे। बनवीर, दूर हट दासी, यह नाटक बहुत देख चुका हूँ। उदय सिंह की हत्या ही तो मेरे राज सिंहासन की सीढ़ी है। जब तक वह जीवित है तब तक सिंहासन मेरा नहीं होगा। तू मेरे सामने से हट जा। पन्ना, मैं नहीं हटूँगी, अपने कुंवर की शैया से दूर नहीं हटूँगी। बनवीर, उदय सिंह को सुला दिया है जिससे उसे मरने का कष्ट न हो, उसका मुख ढक दिया है। वारी धायमा, बालक के मरने में भी ममता का ध्यान रखती है। तीव्रता से शैया से दूर हट पन्ना, मैं उसे चिर निद्रा में सुला दूँ। चिर निद्रा में सुला दूँ, इसका मतलब होता है बच्चों मृत्यु होना, अर्थात मौत की नींद सुला दूँ। पन्ना साहस से, नहीं ऐसा नहीं होगा क्रूर नराधम। क्रूर मतलब निर्दयी, नराधम नीच मनुष्य, निर्दयी नीच नारकी, ले मेरी कटार का प्रसाद ले। आक्रमण करती है, उसकी चोट बनवीर की ढाल पर सुनाई पड़ती है। बनवीर क्रूर अट्टाहास करता है, अट्टाहास यानी हंसता है। दासी छत्राणी, कर लिया कटार का वार, यह कटार मेरे हाथ में है, अब किससे वार करेगी? अब तुझे भी समाप्त कर दूँ, लेकिन स्त्री पर हाथ नहीं उठाऊँगा। पन्ना, अबोध, सोते हुए बालक पर हाथ उठाते हुए तेरा हृदय तुझे धिक्कारता नहीं पापी। अबोध ना समझ। पन्ना कहती है ना समझ, सोते हुए बालक पर हाथ उठाते हुए तेरा हृदय तुझे नहीं धिक्कारता पापी।
बनवीर, शैया के समीप जाकर, यही है यही है मेरे मार्ग का कंटक कंटक कांटा या बाधा। आज मेरे नगर में स्त्रियों ने दीपदान किया है, मैं भी यमराज को इस दीपक का दान करूँगा। यमराज, लो इस दीपक को, यह मेरा दीपदान है। तलवार से उदय के धोखे में चंदन पर ज़ोर से तलवार का प्रहार करता है। पन्ना ज़ोर से चीखकर मूर्छित हो जाती है। कमरे में मंद लौ से दीपक जलता रहता है। तो बच्चों, यहीं पर हमारी इस एकांकी का समापन होता है। आगे कुछ मौखिक प्रश्न हैं, एक बार हम इनको भी देखेंगे। प्रश्न एक, पन्ना ने कुंवर जी की शैया पर किसे सुलाने का निश्चय किया? उत्तर है, पन्ना ने कुंवर जी की शैया पर चंदन को सुलाने का निश्चय किया। बनवीर किसका संरक्षक था? बनवीर कुंवर उदय सिंह का संरक्षक था। पन्ना ने नराधम किसे कहा और क्यों? पन्ना ने नराधम बनवीर को कहा क्योंकि बनवीर उदय सिंह को मारना चाहता था। बनवीर ने धोखे में आकर किसकी हत्या कर दी? बनवीर ने धोखे में आकर चंदन की हत्या कर दी। तो बच्चों, यहीं पर हमारा ये दीपदान पाठ समाप्त होता है।
अब हम अपना कक्षा कार्य शुरू करते हैं। पाठ चार, दीपदान, मौखिक प्रश्न, कक्षा कार्य। प्रश्न एक, उदय सिंह कौन था, वह क्या कर रहा था? उत्तर, उदय सिंह स्वर्गीय राणा सांगा के सबसे छोटे पुत्र थे। वे लड़कियों का नाच देखने की जिद कर रहे थे। प्रश्न दो, शामली ने आकर पन्ना को क्या सूचना दी? उत्तर, शामली ने आकर पन्ना को सूचना दी कि महाराणा विक्रमादित्य जी की हत्या हो गई है। प्रश्न तीन, महाराणा कौन बनना चाहता था? उत्तर, महाराणा बनवीर बनना चाहता था। प्रश्न चार, महाराणा विक्रमादित्य जी की हत्या के बाद बनवीर किसे मारना चाहता था? उत्तर, महाराणा विक्रमादित्य जी की हत्या के बाद बनवीर कुंवर उदय सिंह को मारना चाहता था। प्रश्न पाँच, कीरत क्या काम करता था? उत्तर, कीरत महल में झूठी पत्तल उठाने का काम करता था। प्रश्न छः, पन्ना ने कुंवर जी की शैया पर किसे सुलाने का निश्चय किया? उत्तर, पन्ना ने कुंवर जी की शैया पर अपने पुत्र चंदन को सुलाने का निश्चय किया। प्रश्न सात, बनवीर किसका संरक्षक था? उत्तर, बनवीर कुंवर उदय सिंह का संरक्षक था। प्रश्न आठ, पन्ना ने नराधम किसे कहा और क्यों? उत्तर, पन्ना ने नराधम बनवीर को कहा क्योंकि बनवीर उदय सिंह को मारना चाहता था। प्रश्न नौ, बनवीर ने धोखे में आकर किसकी हत्या कर दी? उत्तर, बनवीर ने धोखे में आकर पन्ना के पुत्र चंदन की हत्या कर दी। तो बच्चों, यहीं पर इस पाठ का समापन होता है। धन्यवाद।